हेलो दोस्तों, स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्लोनिंग और कैसे हम repository को fork कर सकते हैं। क्लोनिंग बहुत ही काम की चीज़ है क्योंकि इससे हमारा कई सारा टाइम सेव हो जाता है। हम प्रैक्टिकली देखते हैं कि क्लोनिंग होता कैसे है। इस वीडियो को प्रैक्टिकली समझाने के लिए मैंने दो मशीन यूज़ किए हैं। पहला, ये जो मेरे पास लोअर स्क्रीन पे है वो है विंडोज़, और ये मेरे पास AWS में EC2 instance है, अमेज़न लिनक्स। ओके, मैं अपनी लाइफ में ये दोनों आ, मशीन में से कोड आ, लिखता हूँ। कभी-कभी विंडोज़ होता है, कभी-कभी लिनक्स होता है। अब यहाँ पे कोड ट्रांसफ़र करने में दिक्कत होती है क्योंकि आज मैंने ये कोड अपने लोकल कंप्यूटर में से लिखा और वही कोड मुझे चाहिए लिनक्स सिस्टम पे, तो, तो मैं अपना जो भी लोकल repository में कोड है वो डाल दूंगा GitHub में। ओके, और बाद में उसी रेपो को लिनक्स सिस्टम पे मैं क्लोन कर लूँगा। कैसे करते हैं, प्रैक्टिकली करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे मैं GitHub में हूँ, अभी मेरे पास कोई रेपो नहीं है, नया रेपो बनाता हूँ पब्लिक, और यहाँ पे मैं नाम दे देता हूँ माय कोड। ओके, कुछ भी नाम दे दो, पब्लिक ही repository बनाएंगे। ओके, ये हो गया। अब
Hello everyone, sorry to disturb you. मैं जानता हूं कि मैं बीच में आ गया। I am sure आप हमारे Git GitLab series enjoy कर रहे हो। वैसे इस कोर्स के अंदर हमारे 83 Videos है। अगर आपको ये पूरा एक्सेस चाहिए तो आप हमारी पोर्टल से एनरोल कर सकते हो, जिसकी डिटेल्स मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। वैसे यहाँ पे हमारी कुछ लिमिटेशन है कि हम आपको इंस्टेंट सपोर्ट नहीं दे सकते हैं, थोड़ा मुश्किल है हमारे लिए। पर अगर आप हमारे कम्युनिटी मेंबर बनते हो तो वहाँ पे हमारा सपोर्ट इंक्लूडेड है, लाइफ टाइम अपडेशन इंक्लूडेड है, कंप्लीशन सर्टिफिकेशन इंक्लूडेड है, साथ में weekly life time live session with Bhavesh Atara included है। और एक बात, हम चाहते हैं कि आपकी ये जर्नी ज़्यादा से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो और आपकी स्किल्स ज़्यादा से ज़्यादा अपग्रेड हो, इसीलिए हमने यहाँ पे 5 प्रोजेक्ट्स इंक्लूड किए हैं। हम Udemy पे भी अवेलेबल है, आप चाहे तो वहाँ से भी एनरोल कर सकते हो। अगर मैं लैंग्वेज की बात करूँ तो हिंदी इंग्लिश दोनों ऑप्शन अवेलेबल है। अगर इसके रिगार्डिंग आपको कोई और क्वेरीज है तो आप मेरे पर्सनल नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो। मैं चाहता हूं कि आप फर्स्ट 100 स्टूडेंट्स में से हो और इस ऑफर का ज़्यादा से ज़्यादा लोग एडवांटेज लें। You can continue your journey. Thank you.
मैं जाऊंगा विंडोज सिस्टम में। यहाँ पे मैं एक लोकल रेपो बनाऊंगा। तो सबसे पहले आ, एक फोल्डर बनाता हूँ, M K D I R win system, okay, C D win system. ये रेपो नहीं होगा अभी, गिट स्टेटस, ओके, तो मैं यहाँ पे करूँगा गिट इनिट। अब मुझे कोड तो चाहिए, तो उसके लिए मैं यहाँ पे एक वी आई थ्रू एक फाइल बना लूँगा, माई डेटा, क्योंकि यहाँ पे hello this is from Windows, okay, W Q. अब उसको मैं डाल दूंगा git add staging area my data, okay, git एक कमिट बना लूंगा, git commit dash m version one, और फाइल का नाम है माई डेटा, ओके, हो गया गिट लॉग। ये कमिट मेरे पास यहाँ पे है। अब यही कमिट को मुझे रिमोट में ऐड करना है, तो मैं क्या करूँगा, गिट रिमोट ऐड, ओके, यहाँ पे हमें यूआरएल कॉपी करनी पड़ेगी, ओरिजिन, और इस यूआरएल को हम कॉपी कर देते, हो गई। अब पुश करूंगा, git push dash u origin, और हमारी ब्रांच है मास्टर, ओके, तो ये मैंने पुश कर दिया और ये हम यहाँ पे रिफ्रेश करके वेरीफाई कर सकते हैं। देखिए हो गया। अब मैं लिनक्स सिस्टम में हूँ, राइट। यहाँ पे जो लिनक्स सिस्टम है इसमें मेरे पास कई सारे फोल्डर हो गए, उसको हम देख लेते हैं। ओके, एल एस, देखिए ये सभी कई सारे फोल्डर हैं। मैं यहाँ पर भी क्लोनिंग कर सकता हूँ, कोई टेंशन नहीं है, पर क्योंकि यहाँ पे कई सारे फोल्डर हैं आपको कंफ्यूजन होगा, तो मैं यहाँ पे एक फोल्डर बना देता हूँ लिनक्स, ओके, और सी डी लिनक्स में जा रहा हूँ। तो अब मेरे पास कुछ भी नहीं है। यहाँ मैं कोई रेपो नहीं बना रहा हूँ, यहाँ पे मैं कोई आ, कोई फोल्डर में जाके कुछ नहीं कर रहा हूँ। मैंने सिर्फ एक फोल्डर बनाया और मैं मुझे ये जो रेपो है वो चाहिए, ओके। इसका यूआरएल मेरे पास है, इसको मैं कॉपी करूँगा और यहाँ पे मैं सिर्फ एक कमांड लिखूंगा, गिट क्लोन और पेस्ट, हो गया। अब मैं जैसे ही एल एस कमांड करूंगा मुझे माई कोड मिल जाएगा। सी डी माई कोड में मैं जाके एल एस करूंगा, मेरा फाइल ओपन हो गया, मैं उसको देख भी सकता हूँ। Okay, hello this is from Windows, file मेरे पास आ गई। जो भी मेरे पास कमिट्स थे, ओके, वो भी कमिट्स आ गए। देखिए ये कमिट जो हमने लास्ट किया था, okay, 9115, same commit, origin master, सब कुछ यहाँ पे आ गया है। इवन गिट रिमोट ऐड भी और यहाँ पे हो चुका है। और ये पूरी, अ, रेपो मेरी इस सिस्टम में आ गई है। तो ये है क्लोनिंग। आप किसी भी पब्लिक रेपो को क्लोनिंग कर सकते हो और वो पूरा रेपो आपके कंप्यूटर के अंदर आ जाएगा। कमांड बहुत ही इजी है, सिर्फ आपको करना है गिट क्लोन और repository का नाम। वैसे ही अगर आपको गिट टू गिट करना है तो there is one option known as fork. Okay, let's say that मेरे पास अभी एक रिमोट रजिस्ट्री है, रिमोट रेपो है। ओके, अब मुझे एक रिमोट रेपो कोई पसंद आ गया। ओके, लेट्स से दैट हम गूगल करके एक सर्च करते हैं, मेरे पास ऑलरेडी एक है, जैसे कि ये मेरे पास है एक ए डब्ल्यू एस सी डी की एग्जाम्पल, और ये किसी ने बनाया है ए डब्ल्यू एस का। मुझे ये गिट पब्लिक है, मैंने ये ओपन किया, मुझे अच्छा लगा, मुझे ये अपने अकाउंट में चाहिए, तो मैं यहाँ से करूँगा fork. ओके, ये अपना कॉपी हो गया इस पर्टिकुलर रेपो का। अब आप यहाँ पे जाके होम में जाओगे तो आपको दो रेपो दिखाई देगा, एक जो हमने माई कोड मैंने बनाया था और एक जो मैंने एक पब्लिक रेपो को fork करके अपने अकाउंट में लिया था। ओके, ये गिट हब टू गिट हब होता है और आपकी सिस्टम में ऑटोमेटिकली आ जाता है। क्लोनिंग बहुत ही काम की चीज़ है, इससे आप मल्टीपल सिस्टम में अपने सेम कोड को ले सकते हो और आपको कोड सेंट्रलाइज लोकेशन पे देना है और फिर उसको अपने कंप्यूटर में लो। आपको अगर मालूम है तो हमने इनिशियली एक बात किया था कि, अ, जैसे मेरा लैपटॉप लॉस हो गया, राइट, आपके पास इसमें यानी कि गिट रिमोट गिट हब में ऑलरेडी आपका रेपो है, दूसरा कोई भी मशीन लाके क्लोन कर दो और बाद में उसके एक्सेस कर सकते हो। अगर प्राइवेट है तो यूज़र नेम पासवर्ड देना पड़ेगा, वो भी आप इजीली कर सकते हो। अगर पब्लिक है तो क्लोनिंग के लिए कोई यूज़र नेम पासवर्ड देने की ज़रूरत नहीं है। Okay, so this is all about cloning and fork. We are going to meet in the next video. Same super learning continue. Thank you very much. Goodbye.